तो सबसे पहले तो वो लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताएं जिनका सोलाना में प्रॉफिट हुआ after watching my live stream. देखिए पहले तो मैंने मना किया सोलाना को शॉर्ट करने से, क्योंकि मुझे लगता है शॉर्ट कवरिंग आ सकती है अगर सोलाना चौदह पौध के ऊपर चला गया, लेकिन चौदह के ऊपर नहीं गया। और परसों की लाइव स्ट्रीम में एक भाई बहुत ज़बरदस्ती से पूछे तो सोलाना शॉर्ट कर सकते हैं, तो मैंने ये एस एल दिया था आपको, और अगर गौर से इसको चार घंटे में दिखाऊँ तो ये एस एल था हमारा चौदह पॉइंट तीन का, और वहाँ तक गया ही नहीं प्राइस, और हालांकि चौदह पॉइंट वन तक गया था, दोबारा से उसके बाद पाँच परसेंट गिर गया। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो ये देख लो।
शॉर्ट करने में, ठीक है। हालांकि अपॉर्चुनिटी सात आठ परसेंट मिनिमम आपको टेन परसेंट तो ऐसे ही दे जाएगा शॉर्ट करने पर। तो शॉर्ट यहाँ नहीं, थोड़ा मिडल पे यहाँ कहीं पर करने की देखते हैं, और शॉर्ट करने के लिए कैंडल के जस्ट ऊपर लगा देंगे, ठीक। Let's see what happens इस।
तो ये जो शॉर्ट है सोलाना की परसों मैंने आपको बताई थी, और ये फोर आवर की जगह अगर मैं डेली में भी कर दूं तो आप देखोगे उसके बाद प्राइस कहीं भी हमारे एसएल के अराउंड नहीं आया, और आपने जहां भी शॉर्ट लिया था आपका अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। तेरह पॉइंट सेवन नाइन से लगभग हमने एंट्री बनाई, तेरह पॉइंट आठ से, और तेरह पॉइंट वन के अराउंड हम लोग आ चुके हैं। तो ये सोलाना का प्रॉफिट है, और फाइव परसेंट प्रॉफिट आपको अगर आपने किसी भी लेवरेज के साथ किया ना तो आपका यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा, टेन एक्स में भी पचास परसेंट। और छोड़ो यार वो सब बात नहीं करते प्रॉफिट की, ठीक। तो आपने प्रॉफिट बनाया ना ओवरऑल, बस ये है अपना टीए जो है वो कर। अब हम आए हैं यहाँ पर क्या करने, सोलाना के मैक्सिमम जो है यहाँ पर लॉन्ग टर्म चार्ट को देखने कि सोलाना कर क्या सकता है। देखो बेसिकली क्या हो रहा है सोलाना में, अभी यहाँ पर अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग आई, जो मेरी थ्योरी कहती है कि वहाँ पर जब लोग सब लॉन्ग जाना स्टार्ट कर देते हैं तो वहाँ पर शॉर्ट कवरिंग उसको कहता हूँ मैं। तो यहाँ पर जनरली जब इतने लोग शॉर्ट शॉर्ट करने आए और सोलाना का नेटवर्क एड्रेस और बाकी सब चीज़ें थोड़ा अच्छा साइंस शो कर रही थी, तो जितने भी इंस्टीट्यूशंस होते हैं या फिर जितने भी बड़े लोग होते हैं वो यहाँ पर बाय ऑर्डर पंच करते हैं और उठा ले जाते हैं सोलाना को ऊपर। और जब उठा ले जाते हैं तो जो रिटेलर्स हैं, यानी हम सब लोग हैं जो सिर्फ प्राइस को ऊपर उठता हुआ देखते हैं और बाय करते हैं, तो वो लोग यहाँ पर बाय करने लगे और बाय करते करते प्राइस जो है मैसिव ऊपर की ओर जाने लगा। तो अब मैं आपको अपनी थ्योरी बताता हूँ। सिंपल मैंने आपको एक शॉर्ट दिया हुआ है, वो शॉर्ट अभी वर्क कर रहा है, लेकिन उसका जो टारगेट है वो यहाँ तक रहेगा मिनिमम ट्वेल्व पॉइंट फाइव फोर। फिर मुझे लगता है कि सोलाना जो है यहाँ से अच्छा सपोर्ट ले ले। अब वो जो सपोर्ट लेगा वो किस तरह से लेगा वो हमें देखना है। अगर सपोर्ट लेकर रेड वाली लाइन के ऊपर सोलाना मेंटेन करता है तो ये चौदह पॉइंट चार चार दोबारा जाएगा और फिर उसके ऊपर भाग सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि सोलाना को लेकर प्राइस ड्राइव क्या कर रहा है। सबसे ज़्यादा सोलाना के प्राइस को ड्राइव कर रहा है ये टोकन जिसका नाम है बॉन्क। बॉन्क टोकन की लिस्टिंग की वजह से इसकी ट्रेडिंग एक्टिविटी बहुत बढ़ी और जिसकी वजह से सोलाना की ब्लॉकचेन पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी देखने को मिली। बॉन्क की जो लिस्टिंग है वो यहाँ पर सोलाना पे बना हुआ टोकन है बॉन्क, और लगी मीम टोकन है I think. और बॉन्क की जो लिस्टिंग है वो बिटगेट पे हुई, हुआबी पे हुआ, बाईबिट पे हुई, गेट डॉट आई ओ पे हुई, हुआबी पे हुई और रेडियम पे हुई है।
तो बेसिकली ये बॉन्ग टोकन ही जो है प्राइस को ड्राइव कर रहा है ऊपर की ओर। अगर ऐसा सच है तो हमारी जो शॉर्ट पोजीशन है वो अच्छी खासी नीचे की ओर बनेगी और आप इसको नीचे की ओर रख सकते हो थोड़ा सा और, क्योंकि मुझे लगता है कि ये सोलाना को और नीचे लेकर आ सकता है। मुझे लगता है मिनिमम ये लेवल आप रख सकते हो 12.65, तो मिनिमम आपका टारगेट हिट होना ही चाहिए शॉर्ट पोजीशन में जिन्होंने लिया है। लेकिन अभी मत लेना, अभी नहीं। जो परफेक्ट पोजीशन है वो यही रेड लाइन है। रेड लाइन के नीचे जब तक सोलाना रहता है यानी तेरह पॉइंट चार पॉइंट तेरह पॉइंट पाँच के नीचे, तब तक आप सोलाना को रख सकते हो और बढ़िया आपको ये प्रॉफिट देता रहेगा। तो दैट इज़ ऑल इस वीडियो में, और आज की सोलाना की अपडेट यही है। सोलाना का अगर लॉन्ग टर्म विजन देखें तो मेरे ख्याल से सोलाना जो है अभी सिर्फ वही रहेगा, यानी साइडवेज वाला कॉइन है जिसमें अभी कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग मिलेगा नहीं। अभी सिर्फ और सिर्फ प्राइस ड्राइव कर रहे हैं वो रिटेलर्स हैं जो आके जब प्राइस बढ़ने पे लेने लगते हैं और प्राइस घटने पे बेचने लगते हैं, तो सिर्फ वो लोग प्राइस को ड्राइव करें। जब इन दोनों लेवल के ऊपर या तो इसके ऊपर निकल जाए तो लॉन्ग ले लेना, या तो इसके नीचे आए तब शॉर्ट करना। इन दोनों ही लेवल के ऊपर कुछ मत करना, ठीक है। इन दोनों के इन इस पूरी रेंज के नीचे मत करना। इस रेंज के अंदर ट्रेड्स ले सकते हो ऊपर नीचे की, लेकिन यहाँ पर ट्रेड के अंदर जो है चाहो तो अच्छी ट्रेड आपको नहीं मिलेगी। शॉर्ट की ट्रेड आपको ये 12.1 से नीचे मिलेगी और लॉन्ग की ट्रेड आपको मिलेगी 14 के ऊपर। तो इन दोनों एरियाज़ को याद रखना, ठीक है। ये दोनों एरियाज़ आपको बता के जा रहा हूँ। That's it for today's video. Thank you so much for watching this video.